सो गाइज़ आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोग के साथ में एक बहुत ही बेहतरीन सी ऐसी स्ट्रॉन्ग रेमेडी जो कि आपके बालों की थिकनेस पे बहुत अच्छे से काम करने वाली है। मैं यहाँ पर आप लोग को फर्स्टली शो कर रही हूँ अपने बालों के थिकनेस। आप देख सकते हैं ये मेरी जो वीडियो है आज की है और 8 मार्च को मैंने ये वीडियो शूट की थी और 8 मार्च को मैंने हेयर वॉश किया था। ठीक है तो ये वीडियो तब की है और आप लोग पहले की भी वीडियोस देख सकते हैं मेरी, जिसमें मेरे बाल काफ़ी हल्के हो गए थे प्रेगनेंसी की वजह से और अभी बालों की थिकनेस बहुत अच्छे से इंप्रूव हुई है। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा घने हैं। आफ्टर हेयर वॉश के वीडियो है ये और जिसमें मेरे बाल सेमी वेट हैं, हल्के फुल्के गीले गीले बाल हैं मेरे। मैंने हेयर वॉश किया था और आप लोग जब करते हैं मेहनत तो रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं। ठीक है, मैं एक रेमेडी फॉलो कर रही थी जो नाइट हेयर पैक, टॉनिक और सीरम, मैं तीन ही चीज़ यूज़ कर रही थी अपनी पूरी प्रेगनेंसी में। बहुत ज़्यादा चीज़ें तो मैं नहीं कर पा रही थी और हमारा हेयर ऑयल। ठीक है, हेयर ऑयल के वीडियो भी मैं आप लोग के साथ में शेयर करूँगी। मैंने बहुत सारे ऑयल यूज़ किए हैं प्रेगनेंसी में, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि आपके बालों को कभी कोई चीज़ सूट नहीं करती है तो आपको एकदम से चीज़ें चेंज करनी होती हैं, एकदम से डिसीज़न लेना होता है। ठीक है, क्योंकि हम टकले तो नहीं हो सकते। तो इस वजह से मैंने जो चीज़ें फॉलो करी हैं वही चीज़ मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। थिकनेस के पर्पज़ से आप लोग काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट भी कर रहे थे और आप लोग इसको यूज़ कीजिएगा, आपको रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे मिलेंगे। दूसरी चीज़ ये कि मेहनत करने से ही होता है, बिना मेहनत किए कुछ नहीं होता है। आपके अंदर जुनून और जज्बा होना चाहिए अपने बालों को घना मोटा लंबा करने के लिए। ठीक है, कोई भी चीज़ आप कर रहे हैं, चाहे वो आप डॉक्टर से कराएं, चाहे वो घर की रेमेडीज़ हो, आपको हर जगह पैसे खर्च करने पड़ते हैं। जो चीज़ें मैंने इसमें यूज़ की हैं आपको सारी चीज़ें परचेज़ करनी है, किसी का भी कोई भी सब्सटीट्यूट्स नहीं है, आपको वही चीज़ें यूज़ करनी होंगी जो मैंने की हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ठीक है।
Hi guys, welcome back to my channel natural beauty hair treatment. मैं हूं सीमा, आप लोग के साथ मैं आज शेयर करने वाली हूं एक बहुत ही बेहतरीन सी ऐसी रेमेडी जो कि आप लोगों के बालों के लिए वरदान साबित होने वाली है। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। हमारा ट्वेल्थ मंथ का नाइट हेयर पैक जो कि बहुत ही ईजी है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दूसरी चीज़ ये कि हमारे चैनल पर चल रहा है 1 ईयर hairgrowthchallenge, चाहे तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अगर आपको लगे तो आप हमारे कस्टमाइज हेयर प्रोडक्ट्स भी परचेज कर सकते हैं जिसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं।
सो गाइज, आप चाहें तो हमारे बने बनाए कस्टमाइज हेयर प्रोडक्ट परचेज कर सकते हैं जिनके रेट बहुत ही अच्छे हैं और 3 महीने के लिए हम आपको पैकेज सेंड करते हैं, क्योंकि कोई भी हेयर केयर प्रोडक्ट्स बहुत कम टाइम में इफेक्ट नहीं करते हैं, उनको टाइम लगता है। तो बहुत सारे लोगों ने परचेज किया, आप भी
आप हमारे इंस्टा पर इनका फीडबैक देख सकते हैं, हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर के इनका फीडबैक देख सकते हैं, यूट्यूब की कम्युनिटी पर भी आप इनका फीडबैक देख सकते हैं। ठीक है, तो आपको अच्छा लगे तो आप परचेज़ कर सकते हैं, नहीं तो चैनल पर भी तमाम ऐसी वीडियोज़ हैं जिससे आप अपने बालों को अच्छा कर सकते हैं। जुनून और जज्बा चाहिए बालों को अच्छा मोटा घना करने के लिए। कहने से और कहकर बातों को कहने से नहीं होता है, कहकर बातों को घुमा देना, फिरा देना, भुला देना, तो ये सारी चीज़ें आपके बालों को कभी भी ग्रो अप नहीं कर सकती हैं। आप अगर कह रहे हैं किसी चीज़ को तो उसको ना कह के आप करके दिखाइए तो ज़्यादा अच्छा है। और आप लोगों ने मेरे बालों की लेंथ भी देखी होगी और अभी मैं आप लोग को आज भी बालों की लेंथ शो करने वाली हूँ। और आज आपका होली है और होली वाले दिन ही ये मैं वीडियो शूट कर रही हूँ 8 मार्च को, ठीक है। मेरी डिलीवरी हो चुकी है, आप लोग को सभी लोगों को पता है, और सीजेरियन हुआ है। तो हम जब अपने आप से किसी चीज़ को करने की चाहत रखते हैं ना, तो जितनी भी शक्तियाँ हैं ब्रह्मांड में ये हमारे साथ होती हैं और हमें हेल्प करती हैं हमें उस चीज़ को अचीव करने के लिए, प्राप्त करने के लिए। अगर आपने ठान लिया है कि आपको अपने बालों को अच्छा, मोटा, घना, लंबा करना है, पहले से आपके बाल अच्छे थे, वो झड़ चुके हैं, हल्के हो चुके हैं, तो आप उनको अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि आपके अंदर जुनून होना चाहिए। कुछ लोगों को मेरी बातें नहीं अच्छी लगती हैं तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं और आगे रेमेडीज़ को देख सकते हैं। तभी आप बार-बार क्वेश्चन करते हैं हम शैम्पू कौन सा यूज़ करें, हमें कौन सी चीज़ कब लगानी है, कैसे लगानी। Toner, rinse water, night hair pack, tonic, serum, हर एक चीज़ मैंने बताया है यूज़ करना कैसे करना है, ठीक है। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन लोगों को, आप लोगों को मैं सभी से यही रिक्वेस्ट करूँगी कि आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं अगर आपको कोई दिक्कत है, या फिर हमारे जितने भी सब्सक्राइबर हैं जिनको समझ में आ गया है कि कैसे क्या चीज़ें यूज़ करनी है, तो आप लोग इनकी हेल्प करें, ठीक है। दूसरी चीज़, एक रिक्वेस्ट ये करूँगी कि आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखा करें, अगर मैं बोलूँगी नहीं तो आप लोग को समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो आज का जो नाइट हेयर पैक है इसको कैसे बनाना है वो देख लेते हैं। बहुत ही मैजिकल और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। फिर मिलती हूँ, ठीक है।
सो गाइज़, यहाँ पर ये नाइट हेयर पैक बनाने के लिए हमें चाहिए ऑर्गेनिक कपीवा का। मैंने यहाँ पर तिल का तेल प्रयोग में लिया है। कपीवा का हेयर ऑयल सस्ता भी है और बहुत अच्छा है। नेक्स्ट हमारा है जोजोबा ऑयल। जोजोबा ऑयल आपके बालों के लिए और आपके फेस के लिए बहुत अच्छा है। नेक्स्ट हमारा वीट ग्राम का ऑयल, जो गेहूं का तेल होता है। गेहूं का तेल कैसे बनाना है मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर डाला हुआ है, आप लोग वहां से ले सकते हैं। ब्लैक कैस्टर ऑयल एकदम मैजिकल की तरह आपके बालों में काम करता है, बिल्कुल मैजिक जादू की तरह। आप एक बार इस नाइट हेयर पैक को बनाकर देखिएगा, आपको इतने गजब के रिजल्ट्स मिलेंगे ना कि मैं बता नहीं सकती। नेक्स्ट है हमारा प्योर कलौंजी का कैरियर ऑयल, ठीक है। ये कैरियर ऑयल है, इस ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। बहुत सारे कैरियर ऑयल ऐसे होते हैं जो स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं, बट ये थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है, तो आप इसको यूज़ कीजिएगा 1 से 2 टेबल स्पून, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ सिनेमन एसेंशियल ऑयल, दालचीनी का आपका एसेंशियल ऑयल आता है वो, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सेज एसेंशियल ऑयल। सिनेमन दालचीनी का जो ऑयल है, अगर आपके पास में एसेंशियल ऑयल अवेलेबल नहीं है तो आप दालचीनी का घर पे तेल बना सकते हैं। मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर डाला हुआ है, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर जो सेज एसेंशियल ऑयल डाला है, जो भी आप एसेंशियल ऑयल डाल रहे हैं उसकी आप 10 बूंद और बारह बूंद, पंद्रह बूंद डाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आपका ये जो नाइट hair pack है, ये दो बार आप यूज़ में ले सकते हैं जितनी क्वांटिटी में मैं बना रही हूँ। अब यहाँ पर मैंने क्वांटिटी मेंशन नहीं करी हुई है बिकॉज़ क्या है कि किसी के बालों की लेंथ कम होती है, किसी के बालों की थिकनेस कम होती है। तो आप यहाँ पर जो भी इंग्रेडिएंट लेंगे फर्स्ट टाइम यूज़ के लिए, आप पाँच से दस बूंद एसेंशियल ऑयल ले सकते हैं, आप छः से सात चम्मच एलोवेरा जेल ले सकते हैं। जो तेल मैंने इसमें ऐड किया है, सारे ही तेलों को आपको एक एक चम्मच लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना है, ठीक है, नहीं तो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। दूसरी चीज़ ये कि नाइट hair pack टॉनिक और सीरम कैसे प्रयोग में लेते हैं, इसको आपको रात में अपने बालों में लगा लेना है। ऑयल लगे हुए बालों पे भी लगा सकते हैं और आप साफ़ सुथरे बालों पे भी लगा सकते हैं। लगाकर ओवरनाइट रखिए, दो दिन भी रख सकते हैं, उसके बाद शैम्पू से वॉश कर देना है। लगाने से पहले आपको कोम करना है। इसकी कंसिस्टेंसी को मेंटेन करने के लिए एलोवेरा जेल का प्रयोग ज़रूर करें, ठीक है।
सो गाइज, देखा आपने हमारा जो नाइट hair pack है, 1 year hair growth twelfth month का नाइट hair pack बन करके रेडी हो चुका है। इस पैक को आप लोग बना करके 15 से 20 दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं। कोई भी चीज़ आपको फ्रिज में नहीं रखनी है हेयर से रिलेटेड, आप स्किन से रिलेटेड फ्रिज में चीज़ें रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं एक महीने के लिए, दो महीने के लिए, तीन महीने के लिए भी ख़राब नहीं होती हैं, बट आपके हेयर से बनी हुई चीज़ें आपको फ्रिज में नहीं रखनी है, ठीक है। तो आप लोग इस हेयर नाइट पैक को बनाइए और यूज़ कीजिए और इसके रिज़ल्ट मेरे साथ में शेयर कीजिएगा, क्योंकि ट्वेल्थ मंथ का जितनी भी रेमेडीज़ आएंगी वो थिकनेस के ऊपर होंगी, आपके बाल थिक ज़रूर होंगे, हंड्रेड परसेंट होंगे। अगर आपके अंदर जुनून है, जज्बा है अपने बालों को अच्छा मोटा घना करना, तो आप लोग कीजिए और मेरे साथ इनका फीडबैक ज़रूर शेयर करें, क्योंकि मुझे पता है कि मेरी रेमेडीज़ कितनी अच्छी हैं और लोगों को पता है जो लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care, अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिए। बाय।